बेटे के जन्मदीन पर रात को डेड़ बजे फोन आता है, बेटा फोन उठाता है तो मा बोलती है जन्मदीन में 12 खोल अल्ला, बेटा गुस्ता हो जाता है और मा से कहता है सुबा फोन करती, इतनी रात को निन खराब क्यों की? कहा कर फोन रख देता है, थोड़ी देर बाद पीता का फोन आता है, बेटा पीता पर गुस्ता नहीं करता बलकि कहता है सुबा फोन करते, फिर पीता ने कहा मैंने तुम्हें इसलिए फोन किया है कि तुम्हारी मा पागल है जो तुम्हें इतनी रात को फोन किया, वो तो आज से 35 सर पहले ही पागल हो गई थी जब उसे डाक्टर ने आपरेशन करने को कहा और उसने मना किया था वो मनने के लिए तयार हो गई पर आपरेशन नहीं करवाया रात के डेड़ बजे को तुम्हारा जन्म हुआ साम 6 बजे से रात डेड़ बजे तको परसव पीड़ा से परिसान थी लेकिन तुम्हारा जन्म होते ही भी सारी पीड़ा भूल गए उसके खुशी का ठीकाना नहीं रहा, तुम्हारे जन्मा से पहले डाक्टर ने दस्कत कराए थे कि अगर कुछ हो जाए तो हम जम्मेदान नहीं हो, तुम्हें साल में एक दिन फोन किया तो तुम्हारे नींद खराब हो गए, मुझे तो रोज रात को पत्चीस साल से रात के देड़ बजी उठाती है और कहती है, देखो हमारे लल्ला का जन्मा इसी वक्त हुआ था, बस यही कहने के लिए तुम्हें फोन किया था, इतना कहके पीता फोन रख देते हैं, बेटा सुनना हो जाता है, घर जाकर मा के पर पकड़कर मा भी मांगता है, पर अब तुम चले है, माप कर दो जी, बेटा है हमारा, सब जानते हैं दुनिया में एक मा ही है, जिसे जैसर चाहे कहो, फिर भी वो गाल पर प्यार से हाथ फेरेगी, पीता अगर तमाचन न मारे तो बेटा सर पर बैठ जाए, इसलिए पीता कर सकतो होना भी जरूरी है, माता पीता को आपके दौलत नहीं बल्कि आपका प्यार और वक्त चाहिए, उन्हें प्यार दीजिए, मा की ममता तो अनमौल है, अलो दोस्तों, अगर यहां कहानिया को पसलना है तो, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, सेयर कर, धन्यवाद दोस्तों,